लिए aawazindia news को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएँ।
ईरान के तबरिज शहर में राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी समेत हेलीकॉप्टर crash में मारे गए सभी नौ लोगों की अंतिम यात्रा निकाली जा रही है। न्यूज एजेंसी आना के मुताबिक यात्रा के दौरान लाखों लोगों की भीड़ सड़कों पर उतर आई। लोगों के हाथ में रईसी की तस्वीर और ईरान का झंडा था। राष्ट्रपति को विदाई देते वक्त शहर के लोग रोते नजर आए। ईरान में राष्ट्रपति की मौत पर पाँच दिन के शोक की घोषणा की गई है। तबरिज शहर में अंतिम यात्रा के बाद राष्ट्रपति के शव को तेहरान लाया गया। तेईस मई को उन्हें ईरान के मशहद शहर में दफनाया जाएगा। यह वही शहर है जहां रईसी का जन्म हुआ था। ईरान के अलावा भारत, पाकिस्तान, लेबनान जैसे कई देशों में रईसी की मौत पर शोक मनाया गया। भारत ने सोमवार को राष्ट्रपति रईसी की मौत पर इक्कीस मई को एक दिन के शोक की घोषणा की थी। ऐसे में आज संसद भवन समेत सभी सरकारी इमारतों पर तिरंगा आधा झुका नजर आया।